नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel money nest में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग HDFC bank का UPI ID जनरेट करना सीखेंगे। अगर आपने भी अपना अकाउंट खुलवाया है तो आपको भी इसकी ज़रूरत पड़ सकती है, तो वीडियो देख लीजिएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको HDFC bank के मोबाइल ऐप में लॉगिन कर लेना है। यहाँ हम ऐप के द्वारा UPI ID बनाना सीख रहे हैं। यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है। पासवर्ड डालने के बाद में आपको लॉगिन कर लेना है। अब लॉगिन होने के बाद में कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको ऊपर की ओर जो बाईं ओर तीन लाइनें हैं इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आपके सामने कुछ ये विकल्प खुल करके आए हैं। इनमें जो दूसरा ऑप्शन है पे, आप उसके बगल में ये जो एरो देख रहे हैं इसके ऊपर क्लिक करना है। चलिए इसके ऊपर हम लोग क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में पहला ऑप्शन आप देख रहे होंगे upi पेमेंट्स का आ रहा है। अब आपको इस upi पेमेंट्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने जो भी आपके मोबाइल नंबर इसमें मोबाइल में लगे होंगे वो ऑप्शंस आ जाएंगे। आपका जो बैंक के साथ रजिस्टर्ड है मोबाइल नंबर उसको चूज़ कर लीजिए। मेरे केस में सेकंड वाला मेरा मोबाइल नंबर है तो इसको मैंने चूज़ कर लिया। चूज़ करने के बाद में ये फिर से प्रोसेस हो रहा है। प्रोसेस होने के बाद में आपको बैंक के द्वारा एसएमएस भेजा जाएगा। अब आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि कुछ डिटेल्स आपने की उन्होंने दे रखी है और ब्लू कलर में ये कंटिन्यू लिखा हुआ है, ये आपको दिखाई पड़ रहा होगा। तो आपको अब सिंपली जो कंटिन्यू का ऑप्शन है इसको चूज़ करना है और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये फिर आगे की ओर प्रोसेस हुआ है और बता रहा है you have successfully created your UPI ID. तो यहाँ पर डन के ऑप्शन पर अब आपको क्लिक करना है और आप ऊपर देख रहे हैं कि पॉपअप के द्वारा HDFC bank के द्वारा मैसेज भेज करके बताया जा रहा है कि आपने सक्सेसफुली रजिस्टर्ड कर लिया है। अब डन वाले बटन पर हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे योर UPI ID लिख करके आपका जो UPI ID है वो आ गया है। तो इस UPI ID का इस्तेमाल आप किसी भी पेमेंट के लिए कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और समझ में भी आ गया होगा। तो दोस्तों, काफ़ी आसान है HDFC bank का UPI ID बनाना। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।